Hello dear students, class tenth के जो टर्म वन के एग्जाम्स हैं वो ख़त्म हो गए हैं, तो उसके लिए अब आपको term2 के Syllabus की ज़रूरत पड़ेगी। तो term2 का हम Syllabus देखते हैं कि maths का क्या क्या Syllabus है, और हम पेज वाइज ncert का जो पेज वाइज है उसको चेक करेंगे कि कौन सा टॉपिक डिलीटेड है, कौन से क्वेश्चंस डिलीटेड हैं, कौन से क्वेश्चंस आपको करने हैं, कौन से नहीं करने हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ये ncert टेक्स्ट बुक, और मैंने ये पीडीएफ कन्वर्ट कर ली है केवल उन्हीं चैप्टर्स को लेके जो आपके term2 में है। तो मैं ये पीडीएफ का लिंक भी आपको अपलोड कर दूंगा, जैसे कि आप ये सेव कर सकते हो, बाद के लिए आपको बार-बार, अ, वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं चैप्टर्स, और वो चैप्टर्स मिलेंगे आपको किस पे, तो स्टार्टिंग में आपको चैप्टर्स दे रखे होते हैं and that is on the page number, ये आपका कंटेंट का जो पेज है उस पर मिलेगा। ठीक है, तो स्टार्टिंग में आपको एक्स नाइन एस टाइप से दे रखे होंगे पेज नंबर्स। तो जो term2 के लिए सबसे पहला आपका चैप्टर है, आप देखो ये देख सकते हो कि ये लेटेस्ट बुक है 2021-22 की, जो मैंने ncert की साइट से डाउनलोड की है। तो वैसे तो क्वेश्चंस चेंज नहीं है, सेम क्वेश्चन आपके पुराने टेक्स्ट बुक में भी वही मिलेंगे और सेम पेज नंबर्स मिलेंगे आपको। तो सबसे पहले जो आपका चैप्टर है वो है चैप्टर नंबर 4। पहले चैप्टर्स डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हर चैप्टर के क्वेश्चंस एंड टॉपिक्स। उसके बाद चैप्टर नंबर 5 term2 में नेक्स्ट चैप्टर है आपका chapter number 9, chapter number 10, chapter number 11, chapter number 13 and chapter number 14। ये आपके चैप्टर्स हैं term2 में। अब देखिए सबसे पहले जैसे मैं इसको चेंज करूंगा तो जो सब, सब, सबसे पहले चैप्टर आ रहा है वो चैप्टर नंबर 4 है, क्योंकि मैंने उन्हीं चैप्टर्स को ऐड किया है इसमें केवल। और ऊपर लिख लिया है कि डिलीटेड पोर्शन क्या है। तो इसको देखोगे तो situational problems, equations on reducible to quadratic equations, तो ये डिलीटेड है। और ये किस पेज पे है, कौन से पेज पे मिलेंगे आपको और कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं वो भी हम मार्क कर रहे हैं इसमें। ठीक है, तो और साथ में एक और चीज़ डिलीटेड है वो है मेथड एक, और वो मेथड भी देखेंगे कौन से पेज पे। देखो अगर आपको ये देखना है कि ये चैप्टर नंबर 4 किस पेज पे मिलेगा आपको, तो 71 पे इसका नेक्स्ट पेज है, तो 70 से स्टार्ट है ये। तो आपकी ncert टेक्स्ट बुक का पेज नंबर 70 ओपन कर लीजिए, उसमें साथ साथ में मार्क करते रहना आप। तो सबसे पहले ये देखिए ये पूरा आपका Syllabus में है, 4.1 कंप्लीट है, 4.2 की बात करेंगे तो ये कंप्लीट है। ठीक है, तो ये भी आपका 4.2 कंप्लीट है, लेकिन 4.3 से पहले ये कौन सा पेज नंबर हो गया जिस पे 4.2 दे रखी है, that is on the 76, page number 76। इसमें लास्ट में, सबसे लास्ट में आपको लिखा होगा यहाँ पे कि ये कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड, तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड आपके Syllabus में नहीं है। ठीक है, क्योंकि आपको पता है ना सब्जेक्टिव पेपर है, ऑब्जेक्टिव होता तो आप किसी भी मेथड से कर लेते, आपको आंसर लाने से मतलब था। लेकिन term2 के जो मैक्सिमम चांसेस हैं वो सब्जेक्टिव हैं, और बाकी इन्फॉर्मेशन भी मैं इसके बारे में आपको दे दूंगा।
तो इसमें अब क्वेश्चंस कौन कौन से हो जाएंगे, देखिए इसमें जो क्वेश्चंस दे रखे हैं आपको, ये नहीं है कि ये क्वेश्चंस ही मत करो, ये क्वेश्चंस आप करने हैं, लेकिन ये मेथड नहीं करना है कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड। तो जो आपके Syllabus में अदर मेथड्स हैं इस चैप्टर में, फैक्टराइजेशन मेथड्स है, क्वाड्रेटिक फार्मूला है, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से करना है, आप उनसे कर सकते हो, ठीक है। तो लेकिन आपको कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड करने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए ये कुछ पेजेस दे रखे हैं, साथ में एग्जाम्पल नंबर सेवन की इसमें लिखा हुआ है कि जो आपको एग्जाम्पल नंबर थ्री था उसको कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से कीजिए। तो ऑफकोर्स आपने एग्जाम्पल नंबर थ्री कर लिया तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड की ज़रूरत ही नहीं है आपको, तो इसको करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट, उसके बाद एग्जाम्पल नंबर एट सेम लिखा हुआ है, कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड मत कीजिए। Ninth completing the square method लिखा हुआ मत कीजिए, दूसरे मेथड से कर सकते हो आप, ऑफकोर्स प्रैक्टिस के लिए एक्स्ट्रा क्वेश्चन हो जाएंगे आपके पास। Question number tenth quadratic formula लिखा हुआ है तो करना है आपको। इलेवेंथ अगेन कुछ भी नहीं लिखा हुआ तो आपको करना है। ट्वेल्थ भी करना है, थर्टींथ करना है, तो जो नहीं करने उन पर क्रॉस का साइन लगा रखा है। तो स्टार्टिंग में आपने देखा था ना कि लिखा हुआ था कि जब चैप्टर स्टार्ट हुआ था तो ऊपर लिखा था डिलीटेड पोर्शन में कि रिड्यूसेबल वाले जो रिड्यूसेबल होते हैं क्वाड्रेटिक में वो नहीं करने हैं, तो वो हैं ये। देखो ये आपको क्वाड्रेटिक नहीं दे रखी, लेकिन आप इसको चेंज करके क्वाड्रेटिक बना रहे हो फिर सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको नहीं करने हैं। तो इसके लिए कौन सा हो गया आपका, एक तो एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन हो गया, सेम आपका एक्सरसाइज में भी क्वेश्चन दे रखे हैं, तो फिफ्टींथ करना है। देखिए फर्स्ट में क्या लिखा हुआ है, completing the square method, of course नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर टू देखोगे तो क्या लिखा हुआ है कि वन ही को आपको क्वाड्रेटिक फार्मूला से करना है। तो जब आप क्वाड्रेटिक फार्मूला से कर रहे हो दैट मीन्स आपको आता है ये, तो फर्स्ट नहीं करना है, सेकंड करना है। उसके बाद थर्ड सेम आप देख सकते हो रिड्यूसेबल वाला हो गया ये तो, जैसे एग्जाम्पल फोर्टीन था तो ये भी आपको नहीं करना है। उसके बाद इसमें सारे करने हैं, पूरा फोर्थ चैप्टर इनके अलावा पूरा करना है। तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड नहीं किया हमने, और उसके बाद कौन सा नहीं किया, जो ये रिड्यूसेबल थे example number fourteen and question number third exercise का फोर पॉइंट थ्री का। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है chapter number five A P, important chapter है, ओके। और इसमें आपको क्या नहीं करना है, application in solving daily life problem based on the sum of n terms. तो जो आपके स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस होते हैं ना, और वो भी कौन से, केवल सम ऑफ एन टर्म्स वाले, वो नहीं करने हैं इसमें, बाकी सब कुछ करना है, बाकी सब है इसमें चैप्टर में आपके Syllabus में। तो 5.1 कंप्लीट, 5.2 कंप्लीट, ठीक है। तो इसमें से कुछ भी डिलीट नहीं करना है, तो क्रॉस करने का तो मतलब ही नहीं होता। उसके बाद आएगा हमारा 5.3 से पहले, 5.2 के बाद, ठीक है। और इसमें देखो जो सम के क्वेश्चन हैं वो करने हैं, ये सम के क्वेश्चन करने हैं जो सम के आपको फॉर्मूले दिखाई दे रहे हैं स्क्रीन पे, लेकिन करना क्या नहीं है फिर, जो ये ट्वेल्थ, ये आपका वो नहीं है स्टेटमेंट वाला, एप्लीकेशन बेस्ड नहीं है, तो ये आपको करना पड़ेगा। सिंपल वर्ड प्रॉब्लम नहीं है, आप ये बोल सकते हो। थर्टींथ करना है, फोर्टीन्थ करना है, ठीक है, ये करने हैं तभी क्रॉस नहीं दिखाई दे रहा होगा आपको। फिफ्टींथ करना है, सिक्सटीन देखिए क्रॉस लगा हुआ है, तो ये नहीं करना। Example number sixteen, page number note करना है तो नोट कर लीजिए, page number triple one, one hundred eleven.
आपकी टेक्स्ट बुक का, और उस पर कौन सा है, एग्जाम्पल नंबर 16। आप वीडियो पॉज करके धीरे धीरे देख के कर सकते हो क्योंकि इतना इसमें कुछ समझने का नहीं है। ओके, उसके बाद 5.3 स्टार्ट होती है तो 1 2 3 4 5 6 14 तक सारे क्वेश्चंस करने हैं, 15 16 17 18 नहीं करने, ठीक है, 19 20 नहीं करने, तो मीन्स 5.3 फिर 14 तक करने हैं, उसके बाद के नहीं करने हैं। इसके बाद ऑप्शनल एक्सरसाइज है, इसमें ये पेज नंबर 115 पे फर्स्ट 2 3 करने हैं, फोर्थ फिफ्थ नहीं करने हैं। फोर्थ फिफ्थ क्यों नहीं करने? अगेन देखो फोर्थ अगर रीड करोगे तो आप क्या लिखा हुआ है, the house of Rowan numbers, means same आपका जो बताया था कि जो वर्ड प्रॉब्लम्स हैं वो नहीं करने हैं इस चैप्टर के, वो भी केवल सम से रिलेटेड, सिंपल फर्स्ट वाले मत छोड़ देना। उसके बाद देखो 5 के बाद आपको दिखाई दे रहा है सीधा नाइन्थ चैप्टर है, ठीक है, 5 के बाद सीधा नाइन्थ चैप्टर है, अगेन क्योंकि पीडीएफ ही ऐसे बनाया है। तो इसमें आपको क्या नहीं करना है, trigonometric ratios of complementary angles. वैसे तो अगर आप इसको देखोगे ना तो आपको उसमें लिखा हुआ है कि, अ, 30, 45 एंड 60 डिग्री एंगल्स वाले क्वेश्चन करने, ऑफकोर्स सारे वही मिलेंगे आपको। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स लिखा हुआ, तो इससे रिलेटेड आप ये कह सकते हो कि एक क्वेश्चन है जिसमें कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का रिलेशन है, अ, अगर आप बात करोगे तो, एंड वो है एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो एक्सरसाइज का last question that is on the page number 205। तो ये क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का क्वेश्चन है। तो आप ये सिक्सटीन्थ वाला छोड़ सकते हो, अदरवाइज ये क्वेश्चन अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो सिक्सटीन्थ कर लेना, अदरवाइज कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का क्वेश्चन है तो आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट सर्कल्स, इसमें कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है चैप्टर नंबर टेंथ में, तो आपको पूरा चैप्टर नंबर टेंथ करना पड़ेगा। नेक्स्ट चैप्टर है जो चैप्टर नंबर इलेवेंथ कंस्ट्रक्शन। अगर आप इसमें देखोगे तो कंस्ट्रक्शन में आपका डिलीटेड है पोर्शन, एंड इसमें क्या क्या डिलीट कर रखा है आपका, मैं ओपन कर लेता हूँ। और ये कौन सा पेज नंबर पे मिलेगा, 215, 216 पे आपका कंस्ट्रक्शन है स्टार्ट। इस पे आपको जो ट्रायंगल है similar of a given triangle वाले वो डिलीट है। तो मैं क्वेश्चन ही बता देता हूँ और एग्जाम्पल से बता देता हूँ कौन कौन से डिलीटेड है। तो इसकी बात करोगे, देखो ये पेज नंबर जो स्टार्टिंग में था 216, 17 करने हैं। 17 पे जो ये कंस्ट्रक्शन 11.2, एक्सरसाइज 11.2 नहीं है, ध्यान रख लेना। ये कंस्ट्रक्शन 11.2 है, मेथड है, that is on page number 217। ये आपको नहीं करना है। एग्जाम्पल नंबर 1 नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि ट्रायंगल आ गया ना, 2 ट्रायंगल आ गया, नहीं करना है। एग्जाम्पल्स एक्सरसाइज, अब इंपॉर्टेंट यहाँ से स्टार्ट होता है। एक्सरसाइज 11.1 में, एक्सरसाइज 11.1 में बस फर्स्ट क्वेश्चन करना है, बाकी डिलीटेड है पूरा, ओके। लेकिन इसके बाद एक्सरसाइज नंबर 2 से पहले जितना भी आपको दे रखे हैं सारे क्वेश्चंस करने हैं और 11.2 के सारे क्वेश्चंस करने हैं। तो 11 चैप्टर में दो ही एक्सरसाइज है और उसमें आपको 11.1 में बस फर्स्ट क्वेश्चन करना है और 11.2 कंप्लीट करनी है। 11.2 से पहले एग्जाम्पल्स हैं वो करने हैं, एग्जाम्पल्स या मेथड जो भी दे रखा है, कंस्ट्रक्शन 11.3 दे रखा है, ये करना है, लेकिन 11.2 नहीं करना है और 11.1 भी करना है, ओके। कंस्ट्रक्शन 11.2 ध्यान रखना, एक्सरसाइज और कंस्ट्रक्शन में कंफ्यूज मत होना। एक्सरसाइज 11.2 करनी है और कंस्ट्रक्शन 11.2 नहीं करनी है, ओके।
अदरवाइज आप देख सकते हो दोबारा आगे पीछे करके वीडियो को, ओके, तो आपको पता चल जाएगा। उसके बाद देखो सीधा चैप्टर नंबर थर्टीन इलेवंथ के बाद, और इसमें फ्रस्टम ऑफ ए कॉन ये डिलीटेड है, frustum of a cone deleted है, और ये आपका पेज नंबर 239 से स्टार्ट होता है। तो ये चैप्टर की बात कर रहे थे हम। तो इसमें एक वर्ड और लिखा हुआ है, अगर आप देखोगे तो कि दो डिफरेंट टाइप ऑफ फिगर्स हो सकती हैं, उनका कॉम्बिनेशन हो सकता है, उससे ज़्यादा का नहीं हो सकता। तो उस टाइप के आपके एक्सरसाइज में क्वेश्चन नहीं है तो उस पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधा जो डिलीटेड है वो उस पर चले जाते हैं और वो मिलेगा आपको फ्रस्टम, एंड फ्रस्टम किस पेज पे है, thirteen point two fifty two page के बाद, ठीक है। दैट मीन्स आपको 13.3 तक कंप्लीट करना है, कुछ भी नहीं छोड़ना। और 13.4 की बात करो, उसके 13.3 के बाद 13.3 एक्सरसाइज है, उसके बाद that is on page number 252। इसके बाद ये जहाँ पे एक्सरसाइज खत्म होती है, दिख रहा है ना 13.5 फ्रस्टम ऑफ ए कॉन, इसके बाद पूरा डिलीटेड है ये चैप्टर, ठीक है। उसके बाद दैट मीन्स 13.4 डिलीटेड है, उससे पहले जो एग्जाम्पल्स हैं वो डिलीटेड हैं। लेकिन अगर 13.5 की बात करें ऑप्शनल की, तो इसमें फर्स्ट फोर क्वेश्चंस करने हैं, 5 6 7 देख सकते हो आप फ्रस्टम के लिखे हुए हैं। 13.5 ऑप्शनल, इसमें 5 6 7 फ्रस्टम के क्वेश्चन हैं, तो आप वो नहीं करने हैं, वो छोड़ने हैं। इसके बाद लास्ट चैप्टर आपका चैप्टर नंबर 14, इसमें से दो चीज़ें डिलीटेड हैं। एक तो डिलीटेड है कि आपका स्टेप डेविएशन मेथड से क्वेश्चन नहीं करना है। आपके पास दो और मेथड है, direct method, assumed mean method, उनके हेल्प से आप क्वेश्चंस करेंगे, लेकिन स्टेप डेविएशन मेथड नहीं करेंगे। और दूसरा है जो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी के ग्राफ के क्वेश्चन हैं वो नहीं करेंगे। तो अब क्वेश्चंस देख लेते हैं, टॉपिक देख लेते हैं, पेज नंबर देख लेते हैं कि किस किस पे हैं। ओके, तो ये आप कर ही रहे थे। एंड सबसे पहले जो नहीं करना है आपका वो आएगा activity number one, that is page number 265। Page number 265 पे एक्टिविटी नंबर 1। अब एक्टिविटी नंबर 1 क्यों लिखा, क्योंकि आप इसको देख सकते हो, इसको लास्ट में लिखा हुआ है कि ये जो मेथड है वो स्टेप डेविएशन मेथड है। तो आपको स्टेप डेविएशन मेथड तो करना ही नहीं था। तो क्या एक्टिविटी आती है? नहीं आती, लेकिन उसका मेथड दे रखा था, उसमें एक दो एग्जाम्पल्स लेके दे रखे थे, तो इसलिए मना किया है कि ये एक्टिविटी नहीं करनी है। अब उसके बाद एग्जाम्पल 2 3 4 कुछ भी हो, ये पूरी एक्सरसाइज हो, बस आपको देखो जो ये क्वेश्चन है इसमें आपको कई क्वेश्चंस में तो लिखा नहीं होता कि किस मेथड से कर रहे हैं, किसी में लिखा होता है कि आपको तीनों मेथड करने हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है क्वेश्चन सारे करने हैं, बस मेथड स्टेप डेविएशन मेथड नहीं होना चाहिए, उसको आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और जब आप चैप्टर करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि डायरेक्ट मेथड क्या है, एज्यूम्ड मीन मेथड क्या है, स्टेप डेविएशन मेथड क्या है। तो आपको स्टेप डेविएशन मेथड नहीं करना है, बस ये सभी करने हैं। कौन सी एक्सरसाइज तक वो भी बात करते हैं, आ, ये भी आपको कर, करना है, मीडियन भी, ठीक है। And that is after that ये करना है आपको। ओके, पेज नंबर 285 करनी है। अब देखिए 14.3 कंप्लीट करनी है, ठीक है। अब 14.3 ख़त्म होने के बाद ये आ जाता है, और ये किस पेज पे आता है, जहाँ पे 14.3 ख़त्म है, पेज नंबर 289। यहाँ पे लिखा हुआ है graphical representation of cumulative frequency distribution. तो पेज नंबर 289 का जो जहाँ पे एक्सरसाइज ख़त्म होती है उसके बाद इस चैप्टर में कुछ भी नहीं करना है, चैप्टर नंबर फोर्टीन्थ। तो ये रहा आपका चैप्टर नंबर फोर्टीन्थ का दी एंड। मैं ये पीडीएफ भी अपलोड कर दूंगा, इसका लिंक आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और ये यूज़ कर सकते हो अपने पढ़ने के लिए। Okay, okay, thank you.